हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? मैं हूं मोहित कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel tech msmohit। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्मार्ट वॉच से संबंधित, चाहे वो स्मार्ट वॉच किसी भी कंपनी की हो, क्योंकि नॉर्मल क्या होता है कि अगर उसमें वारंटी आपको मिलती है वॉच में, अगर छः महीने की हो या एक ईयर की हो, जितनी की भी हो, तो वारंटी में जो फिजिकल डैमेज होता है वो वारंटी में आप क्लेम नहीं कर सकते। जैसे अचानक आपकी वॉच अगर हाथ से गिरी और नीचे गिर के इसकी स्क्रीन टूट गई या ब्रोकन हो गई कुछ भी, तो आप उसके लिए कोई क्लेम नहीं कर सकते हैं, वो मान्य नहीं होगा, चाहे आपकी वॉच किसी भी कंपनी की हो। और सबसे बड़ी बात कि स्मार्ट वॉच की जो दुनिया अभी उतनी ज़्यादा विकसित नहीं हुई है, तो आप स्मार्ट वॉच ख़राब होने के बाद उसको आप हर जगह सही भी नहीं करा सकते, क्योंकि हर स्मार्ट वॉच की अपनी अलग अलग डिस्प्ले होती है। और मोबाइल में क्या है कि आप कोई मोबाइल कहीं ख़राब हो जाता है तो आप उसको कहीं भी दिखा सकते हैं। तो अभी बहुत सारे लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी की स्क्रीन डैमेज हो चुकी है। तो अगर मान लीजिए आपकी वॉच गिरी और गिरने के बाद अगर स्क्रीन अंदर से डैमेज हो गई, जो कि बाहर से कोई भी फिजिकल डैमेज दिख नहीं रहा है, अंदर से वो ब्लैक हो गया या कुछ भी ऐसा हो गया जो कि पता नहीं चल रहा है कि गिरने के बाद हुआ है, तब तो आप उसे सर्विस में वारंटी में क्लेम करा के सर्विस करा सकते हैं या फिर रिप्लेस करा सकते हैं, वहाँ पे इजीली ढंग से हो जाएगा। लेकिन अगर बाहर अगर फिजिकली डैमेज कहीं भी क्रैक दिख रहा है या कुछ भी लग रहा है कहीं से गिर के ये टूटा फूटा है, तब आप वारंटी में क्लेम नहीं कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी कंपनी की हो, चाहे एप्पल की ही वॉच क्यों ना हो। लेकिन प्रॉब्लम तब आती है जैसे अभी आपने वॉच खरीदा और दो तीन महीने हुए हैं और अचानक से गिरा और डैमेज हो गया, फिजिकल डैमेज जो दिखने में साफ साफ दिख रहा है, तो अगर आपकी वॉच एप्पल की है तो आप उसको सर्विस सेंटर लेके जाएंगे तो आपकी वारंटी रहे या फिर एक ईयर बीत गई हो तो भी वहाँ इजीली ढंग से चेंज हो जाएगी, क्योंकि एप्पल सर्विस सेंटर में जैसे और सैमसंग के लीजिए जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं तो वो अपने वॉच को भी रिपेयर करके आपको दे देती हैं। हाँ, बदले में अगर आपकी वारंटी में नहीं है या फिर आप वारंटी के बाहर वाला कोई काम कराते हैं फिजिकल डैमेज का, तो उसका अलग से पेमेंट आपसे ले लेती हैं। लेकिन अभी प्रॉब्लम क्या आ रही है कि बहुत सारे लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि फिजिकल डैमेज हो गया, अब कोई इसका ऑप्शन नहीं है, क्योंकि उन्होंने कंप्लेन किया तो कंपनी बोल दी कि ये वारंटी में नहीं आता है। तो अगर वारंटी में नहीं आता है फिर भी बहुत सारे लोग हैं जो कि पैसे देने को तैयार हैं लेकिन कंपनी बनाने को तैयार नहीं है। वो सोच रहे हैं कि हमसे आप पैसे ही ले लीजिए लेकिन कम से कम इस वॉच की डिस्प्ले लगा के अलग से दे दीजिए। तो जो फिजिकल डैमेज वो हर सिटी के अनुसार अलग अलग है, क्योंकि एक हफ्ते से कई लोगों से मेरी बात हुई तो उन्होंने मेरे से पूछा कि फिजिकल डैमेज हो गया, स्क्रीन दिख रही, टूटी दिख रही है, क्या एक्सचेंज हो सकता है, रिप्लेस हो सकता है कुछ भी? मैंने बोला कि नहीं हो सकता है। तो उन्होंने बताया कि मेरे एक मित्र की ऐसे ही पूरा टूटा हुआ दिख रहा था, उन्होंने वारंटी में क्लेम किया था उनका हो गया। तो मैंने उनको बोला कि वारंटी में ये क्लेम नहीं होगा, बाकी अगर आपके मित्र का हो गया है तो आप भी उसी शहर से हैं तो आप भी करके देख लीजिए, अगर हो जाए तो अच्छी बात है। और अभी एक लोग और मुझे सूरत से मैसेज किए थे, तो उनकी भी वॉच में कोई प्रॉब्लम थी तो वो रिप्लेस के लिए भेजे थे, लेकिन उनके पास उनका चार्जर नहीं था। तो मैं बोला कि हो सकता है डिलीवरी बॉय आए तो आपको चार्जर भी मांगेगा, लेकिन आप कंप्लेन कर दीजिए, कम से कम सामने आएगा तो आप बताइएगा चार्जर नहीं, अगर ले जाएगा तो भी ठीक है, नहीं ले गया तो कोई बात ही नहीं है। खैर उनकी वॉच डिलीवरी बॉय आया और लेके चला भी गया। और सबसे मजे की बात यह है कि तीन दिन में वापस भी उनकी दूसरी वॉच मिल गई। तो हर सिटी का अपना अलग अलग सर्विस सेंटर है, तो सभी सर्विस सेंटर को खराब नहीं बोल सकते हैं, कहीं कहीं जल्दी भी काम अब होने लगे हैं। नहीं तो आपको पता है सर्विस में भेजने के लिए मिनिमम पंद्रह दिन, मैक्सिमम एक दो महीने भी लग जाते हैं, खासतौर से Fire Boltt में। तो आपकी वॉच में कोई भी प्रॉब्लम हुई हो, चाहे आपको फिजिकल डैमेज हो गया है, चाहे कुछ भी हो गया है, तो मेरी राय यही है, आप किसी भी शहर से कोई दिक्कत नहीं, आप उसको कंप्लेन में डाल दीजिए। डिलीवरी बॉय आता है, ले जाएगा तो ठीक है, नहीं ले जाएगा बोलेगा नहीं ये फिजिकल डैमेज है हम नहीं एक्सेप्ट करेंगे, तो कोई बात नहीं है, फिर आप उसे मार्केट से बाहर अपना कहीं भी बनवा लीजिए। लेकिन प्रॉब्लम ये आती है कि अभी स्मार्ट वॉच कोई भी मार्केट में जल्दी बनती ही नहीं है, क्योंकि उसकी डिस्प्ले साइज ही नहीं मिलती। मान लीजिए उसका स्ट्रिप खराब हो गया है, बाकी कुछ भी अगर छोटा मोटा ये सब चीज़ें अगर खराब हो जाती हैं तो आप मार्केट से ले सकते हैं। लेकिन अगर किसी वॉच की अगर स्क्रीन पूरी तरह टोटली डैमेज हो गई है तो मान के चलिए वो वॉच आपकी मार्केट में तो कहीं बनी नहीं पाएगी। इसलिए बेहतर है कि आप एक बार जरूर क्लेम कर दें, कंपनी बना दे तो भी ठीक है, नहीं बनाएगी तो फिर तो कोई मतलब नहीं है, आपको उस वॉच को फेंकना ही पड़ेगा। तो बस दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपकी कोई राय है तो कमेंट या INSTAGRAM में आके जरूर बताएं। और आप नए और अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किए तो जरूर से SUBSCRIBE कर लीजिएगा और घंटी का आइकन को जरूर दबा लीजिएगा ताकि हमारी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।